और बड़ी खबर आपको बिहार से सूत्रों के हवाले से बता दें, nitish Kumar इस्तीफा दे सकते हैं। भारतीय जनता पार्टी के साथ एक बार फिर से nitish Kumar सरकार बना सकते हैं। 28 जनवरी को nitish Kumar शपथ ग्रहण भी कर सकते हैं। सूत्रों के हवाले से सबसे बड़ी खबर news18 India पर बता रहे हैं। साथ ही एक और बड़ी जानकारी आपको दे दें, bjp सूत्रों के मुताबिक अगर जेडीयू bjp के साथ आती है तो nitish Kumar मुख्यमंत्री बने रहेंगे। ज्यादा जानकारी के लिए हमारे सहयोगी चंद्रमोहन हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़े हुए हैं। चंद्रमोहन, क्या जानकारी, कहा जा रहा है एक बार फिर से nitish Kumar जो है पाला बदल सकते हैं?
सुशील कुमार मोदी एक बार फिर से डिप्टी सीएम बन सकते हैं। और जो जानकारी मिली है, अहम जानकारी अभी news18 India के पास आई है, उसमें ये कहा जा रहा है कि nitish Kumar इस्तीफा देकर 28 तारीख को एक बार फिर से मुख्यमंत्री पद का शपथ ले सकते हैं। तो साफ तौर पर समझा जा सकता है कि जो सुबह से देखने को मिल रहा है, पिछले एक सप्ताह से देखने को मिल रहा है बिहार की राजनीति में, वो उसका बल आज सुबह देखने को मिला। उस बातों पर एक बार फिर से बल मिला जिसमें जब गणतंत्र दिवस का पटना के गांधी मैदान में परेड हो रहा था, उस समय nitish Kumar और tejaswi yadav दोनों आदमी पहुंचे हुए थे, लेकिन बीच में कुर्सी खाली था। अमूमन ये होता है कि जो बीच की कुर्सी होती है, जो nitish Kumar के बगल की कुर्सी होती है, उसमें डिप्टी सीएम बैठे होते हैं, लेकिन गांधी मैदान में दोनों लोग पहुंचे हुए थे, बिहार के डिप्टी सीएम और मुख्यमंत्री, लेकिन दोनों के बीच में बातें नहीं हुई। तो साफ तौर पर समझा जा सकता है कि जो दूरियां हैं वो खाई में तब्दील हो चुका है। और अब जो सूत्रों से जानकारी मिली है उसके मुताबिक nitish Kumar कल हो सकता है कि इस्तीफा देकर और फिर 28 तारीख को एक बार फिर से bjp के साथ सरकार बना सकते हैं, शपथ ले सकते हैं। और ये राजभवन की एक बार फिर से आपको तस्वीर दिखाने की कोशिश करेंगे, जिसकी भूमिका अहम हो जाएगी कल के वक्त में। nitish Kumar अब से थोड़ी देर पहले पटना के कुरकुरी इलाके में पहुंचे थे गांधी मैदान से निकलने के बाद, और उसके बाद फिर मुख्यमंत्री आवास पहुंच चुके हैं। अब से थोड़ी देर बाद उनके जो करीबी नेता और मंत्री हैं वो मुख्यमंत्री आवास में पहुंचेंगे और उसके बाद फिर वहां पर उनके साथ मंथन होना है कि आगे की सरकार और आगे की रणनीति क्या होगी। एक अहम जो मुझे जानकारी मिली है उसके मुताबिक bjp की बैठक दिल्ली में होनी है और उसके बाद आगे की रणनीति क्या होगी इस पर भी फैसला होना है, तो थोड़ा और इंतजार करना होगा।
जी
लेकिन जो news18 India को जानकारी मिली है उसके मुताबिक nitish Kumar एक बार फिर से इस्तीफा देकर bjp के साथ सरकार में आ सकते हैं और 28 तारीख को शपथ ग्रहण हो सकता है एक बार फिर से।
ठीक है चंद्रमोहन, आप बने रहिए हमारे साथ। लेकिन एक बार फिर से दर्शकों, इस सबसे बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, nitish Kumar एक बार फिर से पाला बदल सकते हैं। 28 जनवरी को वो जो है शपथ ग्रहण समारोह उनका हो सकता है और इस बार जो है भारतीय जनता पार्टी के साथ जाकर सरकार बना सकते हैं। जिस तरीके से चंद्रमोहन बता रहे हैं कि दो उप मुख्यमंत्री होंगे, nitish Kumar ही मुख्यमंत्री बने रहेंगे, लेकिन हो सकता है कि उप मुख्यमंत्री जो है वो bjp के होंगे और bjp की एक बड़ी बैठक जो है वो राजधानी दिल्ली में होनी है। एक बार फिर से चंद्रमोहन का रुख कर लेते हैं।
चंद्रमोहन, क्योंकि कहा जा रहा है कि पटकथा उसी दिन लिखी जा चुकी थी जिस वक्त लल्लन सिंह को हटाकर जो है अध्यक्ष के तौर पर खुद nitish kumar बैठे थे।
बिल्कुल, देखिए, नाराजगी nitish kumar की आरजेडी के साथ साफ तौर पर यह दिखा रहा था कि कहीं ना कहीं nitish kumar अपना अब नया रास्ता अख्तियार कर रहे हैं। 1 तारीख को nitish kumar का लालू परिवार के साथ नववर्ष की बधाई देने नहीं जाना और उसके बाद राबड़ी देवी का जन्मदिन था उस दिन नहीं जाना, साफ तौर पर यह दिखा रहा था कि जो दूरी है वो धीरे धीरे खाई में तब्दील हो चुका है। और आज से एक सप्ताह पहले जो मुझे जानकारी मिली है उसके मुताबिक lalu yadav और tejaswi yadav पहुंचे थे मुख्यमंत्री आवास में। वो अंतिम कोशिश लालू परिवार के तरफ से था कि nitish kumar शायद मान जाए, लेकिन nitish kumar ये भी आश्वासन दिए कि नहीं, सरकार जैसी है वो चलती रहेगी। लेकिन अभी जो जानकारी सामने आई है उसमें साफ तौर पर यह कहा जा रहा है कि nitish kumar ने यह मन बना लिया है कि अब वो महागठबंधन के साथ नहीं रहेंगे और इस्तीफा देकर 28 तारीख को नई सरकार bjp के साथ गठन कर सकते हैं। तो nitish kumar की नाराजगी जो है वो लगातार बढ़ती जा रही थी, खास तौर पर महागठबंधन को लेकर, और उसके बाद अब यह जो सूत्रों से